नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Car Reviews की दूसरी वीडियो में। आज हम बात करेंगे Honda की 2020 Civic Diesel BS6 variant के बारे में। ऑन the 19 July Honda ने Civic का नए इंजन ऑप्शन Diesel के साथ लॉन्च कर दिया है। Honda की ये कार अभी सिर्फ 6 स्पीड मैनुअल गियरबॉक्स के साथ ही लॉन्च हुई है और ऑटोमेटिक के बारे में Honda ने अभी तक कुछ नहीं बताया है। Honda ने Diesel Civic को दो वेरिएंट में लॉन्च किया है, VX and ZX। अब बात करते हैं दोनों के प्राइजेस की। तो VX का प्राइस Honda ने रखा है twenty lakh seventy four thousand eight ninety nine and ZX का प्राइस है twenty two lakh thirty four thousand eight ninety nine ex showroom Delhi. दोनों ही वेरिएंट्स में one lakh sixty thousand rupees का डिफरेंस है। तो चलिए अब देखते हैं कि Honda इतने पैसे में क्या एक्स्ट्रा फीचर दे रहा है और क्या आप लोगों को ये एक्स्ट्रा पैसे Honda को देने चाहिए ZX variant के लिए। तो शुरू करते हैं VX and ZX के फीचर के डिफरेंस के बारे में। तो जो पहला सबसे बड़ा डिफरेंस आपको ZX और VX variants के बीच में दिखेगा वो है लेन वॉच कैमरा। ये Honda ने सबसे पहले Civic के पेट्रोल वेरिएंट में लॉन्च करा था और इसके बाद ये अब Diesel वेरिएंट में भी आपको मिलेगा और आने वाली new Honda City fifth generation में भी। तो ये फीचर आपको सिर्फ ZX variant में मिलता है, VX variant में नहीं मिलता है। इसके बाद जो दूसरा फीचर आपको ZX variant में मिलता है वो है full LED headlight with auto on off. ये आपको सिर्फ ZX variant में मिलेगा और VX variant में आपको मिलेंगे हैलोजन हेडलैम्प। वहीं पे अगर हम फॉग लैम्प्स की बात करें तो आपको ZX variant में मिलते हैं LED fog lamps और VX variant में मिलते हैं हैलोजन फॉग लैम्प्स। इसके बाद जो अगला फीचर डिफरेंस VX और ZX के बीच में है वो है इलेक्ट्रिक सनरूफ। तो इलेक्ट्रिक सनरूफ सिर्फ आपको ZX variant में मिलती है और VX variant में आपको नहीं मिलती है। इसके बाद जो अगला डिफरेंस है फीचर्स में वो है अलॉय व्हील्स, जो आपको ZX में मिलते हैं 17 इंचेस और VX में मिलते हैं 16 इंचेस। इसके बाद जो आखिरी फीचर डिफरेंस है इन दोनों मॉडल्स में वो है ऑटो रेन सेंसिंग वाइपर्स, जो आपको सिर्फ मिलते हैं ZX variant में और वहीं VX variant में आपको मिलते हैं नॉर्मल वाइपर्स। तो जैसे कि हम सब ने देखा कि दोनों ही वेरिएंट्स में सिर्फ छः फीचर्स का डिफरेंस है और इनमें से कोई भी ज़रूरत का फीचर नहीं है। जैसा कि मैं पहले भी बता चुका हूँ कि इलेक्ट्रिक सनरूफ इंडिया में बहुत पॉपुलर हो रही है आजकल, बट इंडियन वेदर कंडीशंस में इसका यूसेज बहुत ही कम होता है और पॉल्यूशन और डस्ट की वजह से भी इसको आप इतना यूज़ नहीं कर सकते हैं।
Auto headlamp LED feature जो है वो भी कोई नेसेसिटी नहीं है। हैलोजन हेडलैम्प्स भी उतनी ही रोशनी देते हैं जितने एलईडी देते हैं। एलईडी थोड़ा बेटर होता है और उसकी लाइफ भी थोड़ी ज़्यादा होती है, बट ये भी आप आफ्टर मार्केट लगवा सकते हैं। इसके अलावा जो एक फ़ीचर है अलॉय व्हील्स का, वो इतना मैटर नहीं करता है और उल्टा जितनी भी कंपनियां इंडिया में कार लॉन्च करती हैं वो ट्राई करती हैं कि अलॉय व्हील का साइज़ छोटा रखें because of our road conditions. जो एक फ़ीचर जो मुझे लगता है कि Honda को दोनों ही वेरिएंट्स में देना चाहिए था वो था लेन वॉच कैमरा, बिकॉज इस पॉइंट्स पॉइंट पे आप एक ऐसा फीचर दे सकते थे जो कि कंपटीशन में किसी भी वेरिएंट पे नहीं आता है, बट Honda ने ऐसा नहीं करा। और इनमें से कोई भी फीचर मुझे ऐसा नहीं लगता है कि जिसके लिए हमें वन लाख सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ का डिफरेंस देना चाहिए। तो मेरी नज़र में Honda Civic का VX variant thumbs up and best valued and loaded feature pack variant है और आप ये कार लेने के लिए अगर मार्केट में हैं तो मैं रिकमेंड करूँगा VX variant, यही आपको लेना चाहिए। Thank you, stay safe, stay inside and don't forget to subscribe the channel. Please do like and comment and stay tuned for more. Thank you.